अजादी का अम्रित मोहसब बना रहा है इस बार भी पिछले साल के तरह परधान मंतरी नरिंद्र मोदी ने हर घर तिरंगा फैराने का आवान किया है 15 अगस्त के अगर बात करें तो इस बार हर्याना में भी नज़र टिकी रहेगी नुह की अगर बात करें तो नुह में हर्याना के परिवाहन मंतरी मूल्चन शर्मा जी धोजा रोहन करेंगे मूल्चन शर्मा जी इस वक्त मेरे साथ हैं सर 15 अगस्त के दिन आप जाने वाले हैं हर्यान सरकार में पहले कैबिनेट मन्तरी होंगे जो वहां का दोरा करेंगे और धोजा रोहन करेंगे, किस तरीकी की अपील जंता से करेंगे, खास कर नूह की? देश की आजाजे का चयत्रमा तुरंगा फेराने का मुझे नुहजला मिला है है गजारुकुला है और मैं तो पहले है कि सब लोग शांती भाहईचारा बनाके रख था और सब लोगちら को मिल यह मिल के हम देश के लिए काम करना चाही है क्यूंकि सर नूंकी अगर बात करें उस जगह पे आप जाएंगे जहां पर करिफ्यू लगा है हालांकि आज धील भी दी गई है और ऐसा भी कहा जा रहा है कि वहाँ पर जो संख्या क्योंकि हिंदो की कम है वो पलायन भी वहां से कर रहे हैं तो किस तरीके से वहाँ पर आपकी स्पीच रहे की क्या कुछ जो भी सरकारी स्पीच होगी उसी पे स्पीच देंगे जो भी होती है सब लोगों की होती है उसी पे अपनी स्पीच देंगे और लोगों की स्पीच होती है पुरिदेश की स्पीच होती है पुरिदेश की होती है और अपने जले की होती है वहाँ दोनों समुदाय के लिए क्या कुछ कहना है नहीं हमारे दोनों समुदाय के सब लोग है कुछ लोग हैं सराती तद जिन्हों न किया नहीं इम्हां तो शान्ती अमन पुरी है पुरी शान्ती के साथ कारी करें संसत चर रहे सर राहूल गांधी ने कल स्पीच भी दी है उनका कहना है कि कैरो सीन डाल कर भारती जन्ता पार्टी ने पहले मनिपूर को जला दिया अब हरियाना को जला रहूल जी का बयान अपना बयान और क्या कुछ कहना चाहेंगे सर जंता से आप क्योंकि जिस तरीकी के दंगे वहाँ पर हुए हैं हालांकि बल्डोजर की कारवाही भी की गई उस पर रोक है हाई कोट की आफताफ एहमद जीन जो नू से मेले हैं वो कह रहे हैं कि गरीबों का घर उजाड़ दिया है भारती चाहें देश की आजादी का छेतरमा दो जहजार रूटन होगा वहां पर और मैं इस कारीकरम में जाओंगा महापके सब लोग अपने इलाके के लोग हैं भाही चारा पहले बराद देश की आजादी के लिए दोनों समदाय के लोग इखटे लड़े हैं और हमने उस आजादी के लड़ाई की किस से सुने हैं चाहे मुसल्मान हों चाहे हिंदू हो चाहे साही हो समने लड़े जड़ी है अब ताब क्या कहता क्या नहीं कहता उसकी बातों में जादा जवाब देने जितने हैं और जो नहों में जाओंगा उस कारीकरम में सब लोगों से मिलूँगा धन्यवाद सर मुल्चन शर्मा जी हरियाना के परिमंत्री जो की 15 अगस्त को नहों पर पहुंचेंगे ध्वजा रोहन करेंगी इनका कहना है कि दोनों ही समुदाए हिंदू हो चाहे मुसलिम सभी से इननों ने शान्ती के अपील की है और साथ ये कहा कि दोनों समुदाए के लोगों से ये मुलाकात भी करेंगे क्योंकि नूम में इसलिए भी सबकी नजरे टिकी हैं वहाँ पर कर्फ्यू लगा है और जिस तरीके की 30 जुलाई को हिंसा हमने देखी है उसके बाद खासकर हिंदू परिवार में दर का माहोल है क्यामरामन गर्णीश के साथ नेट्वर के लिए चंडिकर से इशाथा कुर।